हलो धनूराशी स्वागत है आप सभी का मेरी चैनल पे और आज की वीडियो में हम जानने वाले हैं कि आपके पार्टन की करेंट फिलिंग्स आपके लिए क्या है वो आपके लिए क्या सूचते हैं क्या चाहते हैं आने वाला टाइम आप दोनों की लव लाइफ के लिए कैसा रहेगा स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देती हूं कि यह जनरल रिडिंग है सारे मैसेजेद आपके साथ रेजनेट नहीं हो सकते हैं हो सकता है कि एक भी मैसेज भी रेजनेट ना हो आप आपके पार्टनर की राशी फल भी देख सकते हैं तो स्टार्ट करते हैं ध जनुराशी के पाट्टर की करेंट फेलिंग सभी क्या है? दसन अटेच्मेंट एंचल अफस्ट्रेंथ एंच मैंन होल्डिंगे हाट शेक्स चक्रा शेक्स सेवन चक्रा फिफ्स चक्रा फिफ्स एवन तो कि एंड डो तु पर्सनल हीलिंग एपिनस अपकी करेंट प्रेलिंग अभी आपके पाट्रा की लिए क्या है दनुराशी देख ज़ेते हैं हम द थिंकिंग बुमान और यहां पर मैं देख पा रही हूं कि आपके पार्टनर आपसे एक नई शुरुआत चाहते हैं जैसा कि आप देख रहे हैं कि यह तीनों जो चक्रा है यह हमारे अपर बॉनिके चक्रा है और यह एर एलिमेंट को दिखाते हैं मतलब कहीं नहीं वो आपके बारे में सूचते हैं वो बगवान से आपको मांगते हैं उनके दिमाग में हमेशा आप ही चलते रहते हो लेकिन वो एक sign का इंतजार कर रहे है कि universe एक sign दे दे कि हाँ ये चीज ऐसे कि तुम कर सकते हो हाँ ये person तुमारे लिए ठीक है नहीं है एक रोशनी वो देखना चाते हैं क्योंकि उनमें इतनी strength नहीं है कि वो अपना प्यार का इजहार कर दे वो हो सकता है किसी मतलब कोई situation ऐसी हो सकते उनकी life में जिसके में वो फसे हुए है और उनका जो actual प्यार है वो आपको नहीं दिखा पा रहे है अगर मैं ये story मुझे एक story इसे देखकर समझ में आ रही है कि आपके partner के मन में क्या चल रहा है तो सुनिए ये story कि आपके partner चाते हैं कि मैं एक नई सुभह तुमारे साथ चाता हूँ मैं अपनी हर नई सुभह तुमारे साथ चाता हूँ मैं अपनी family तुमारे साथ चाता हूँ मैं अपनी हर परिशानी को तुमारे साथ share करना चाता हूँ मैं प्यार चाहता हूँ लेकिन मेरी बहुत सारी मजबूरिया है बहुत सारी responsibilities है और शायद life में बहुत जादा मेरे up-down भी है हर चीज बहुत आसान नहीं है मेरी life में इसके वज़े से उतना courage मुझे में नहीं है कि मैं तुम्हें अपनी दिल की बात बताओ मुझे में उतनी strength नहीं है तुम मेरी strength बन सकती हो अगर चाहो तू लेकिन मेरा मन जानता है कि चीजे वैसी नहीं होगी जैसा कि मैं सोच रहा हूँ इतनी आसान जिंदगी हमारी नहीं होगी ये सब चीजे मैं तुम्हें कहना चाहता हूँ बताना चाहता हूँ लेकिन मैं एक सही समय का इंतिजार कर रहा हूँ या कर रही हूँ ये कोई भी हो सकता है कि मैं एक साइन का इंतिजार कर रहा हूँ डिवाइन टाइम का इंतिजार कर रहा हूँ कि कुछ ऐसा मुझे आकर कोई कह दे कि तुम ऐसा कर लो तो मैं वैसा कर तो बहुत ही emotional आपके partner यहाँ पर आपके लिए हो रहे हैं और यहाँ मैं देख पार हूँ कि आप भी इस बारे में बहुत सोच रहे हैं कि मैं इस रिष्टे में आगे बढ़ू या नहीं बढ़ू क्योंकि आपको भी अपनी मुझे यहाँ पर लग रहा है कि आपको दिख रह है कि मैं यहाँ पर अपना piece खो रहा हूँ या खो रही हूँ इसलिए मुझे यहाँ पर बहुत सोचना पड़ रहा है जिंदगी के रंग कम नजर आ रहे हैं लेकिन मुझे यहाँ पर बहुत सारी सीडिया चड़तीवे में नजर आ रहा हूँ कि बहुत परिशानिया है messenger है ये ये message देने आते हैं तो आप दोनों ही किसी ऐसे message के इंतिजार कर रहे हो universe से मुझे ऐसा लग रहे है बहुत जादा आपने बोल दिया है कि universe अब तो मुझे sign दे दो अब तो बता दो क्या है हमारी life में तो ये sign का आप दोनों इंतिजार कर रहे हो तो अभी देखते है next क्या sign मिलेंगे आपको दनो राशी आपके पार्टनर की current feelings आपके लिए क्या है वाव the lovers मैंने कहा ना प्यार बहुत है मन में लेकिन कुछ ऐसी चीज़े हैं जो नहीं आपको साथ होने भी रही है आपके पार्टनर की current feelings oh god strength पे strength card आया है देखिए control किया है अपनी desires पे अपनी च्छाओं पे अपनी life पे और मैं यह कहूंगी कि life में बहुत कुछ हो आपके साथ चाते हैं लेकिन उन्होंने अभी अपने आपको बहुत ज़्यादा कंट्रोल करके रखा हुआ है पॉजिटिव भी बहुत है आपके पार्टनर क्योंकि मुझे यहां पर दिख रहा है कि वो बहुत ही पॉजिटिव ले सोच रहे हैं कि भगवार ने जो में लिए लिखा होगा वो बैस्ट होगा दनू राशी के पार्टनर की करन्ट पेलिंग्स क्या है अगिन रेस्पोंसिब्लिटिज का कारहा है एक दनो राशी आपकी करन्ट पेलिंग्स आपके पार्टनर के लिए अभी क्या है देखिए बहुत जादा आपके पार्टनर ने अपने आप पे कंट्रोल किया वा है वो उन्होंने सोच लिया है कि जब तक मुझे clear thoughts नहीं होते जब तक मैं clear नहीं होता है इस विष्टे को लेकर मैं कोई answer या कोई reply नहीं करने वाला या नहीं करने वाली वो जानते हैं कि आप ही उन्हीं की दुनिया है आप ही उनका वो प्यार हो जिसके साथ उन्हें सारी खुशिया मिल सकती है वो अपनी life का हर पल जी सकते हैं लेकिन अभी वो कोई action नहीं ले रहे है अभी उन्होंने इस बारे में कुछ नहीं सोचा है अभी वो commitment की energy में नहीं है क्योंकि उन पे शायद बहुत सारी responsibilities हैं शायद उन्हें उनकी financial condition पे बहुत जादा work करना है अपनी life को बहुत strong बनाना है और मैं ये भी देख पा रही हूँ कि शायद अभी वो आपसे बहुत प्यार से भी बात नहीं कर रहे हैं बहुत rudely आपको reply दे सकते हैं और अगर आपने कुछ पूछा भी होगा बात भी की होगी तो शायद आपको बहुत proper reply नहीं मिला होगा कुछ एक नहीं शुरुआत वो आपकी साथ करना चाते हैं लेकिन अभी की situation ऐसी लग रही है कि कुछ तो ऐसा उनकी life में है जो उनको bound करके रखा हुआ है कि नहीं पहले तुम ये complete करो फिर उसके बाद अपने बारे में सोचो तो चाया वो कितना भी positive है इस रिष्टे को लेकर मुझे लगता है वो मन में जानते कि ये तो मेरा ही रिष्टा है लेकिन उन्होंने अभी अपने आपको control करके रखा है कि मुझे कुछ नहीं कहना है और अगर मैं यहाँ पर आपके cards देख रही हूँ कि आपकी energy कैसी है तो आप बहुत जादा परिशान है आप illusion में है ब्रह्म में है कि कहीं ऐसा तो नहीं कोई third party situation है कोई और person भी उसकी life में है क्योंकि वो reply नहीं दे रहे वो action नहीं ले रहे इसकी वज़े से आपके मन में यह खयाल भी बहुत बार आ रहे है तो इसकी वज़े से अब आपने भी यह मन बना लिया है कि नहीं अब मुझे इस person के बारे में नहीं सोचना जब तक वो खुद अपनी मर्जी से मेरे पास नहीं आता हो सकता है long distance भी आप दोनों के सृष्टे में हो जिसकी वज़े से यह बहुत ज़्यादा आप एक दूसरे को time नहीं दे पाते हो और बहुत ज़्यादा hurt आप दोनों को हो रहा है ठीके देखते हैं क्या कर्वा है आप दोनों का साथ में क्यूं आप मिले हो या फिर क्या कार्मिक रिलेशन है सिर्ष्टे का धनुराशी इंड कैन्सर हो कि आपका जो partner है सकता है करक्राशी का हो सकता है आपके जो partner है वह बहुत ज्यादा emotional है sensitive है caring है loving है और सबसे ज़्यादा important यह fourth house है तो वो अपनी मा से बहुत connect होंगे बहुत ज़्यादा वो उनकी खिलाफ जाकर कुछ नहीं करने वाले वो अपनी family के खिलाफ जाकर कुछ नहीं करने वाले कभी भी नहीं करने वाले उन्हें एक connection है अपनी family से भी और आप से भी क्योंकि वो बहुत ज़्यादा loving और emotional है यहाँ six house की बात करूँ तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि आपको अपनी health पे और अपनी diet पे बहुत focus करने की ज़रत है अगर आप yoga exercise नहीं करते हैं तो please start करें जिससे कि आप आपका जो आने वाला time है वो बहुत अच्छा रहे क्योंक साथ अपनी health का ध्यान जरूर रखे चलिए देखते हैं आगे क्या रहने वाला है इस रिष्टे में धनुराशी के इस रिष्टे में आगे क्या रहने वाला है फिचा कैसा रहने वाला है the master wow beautiful card the dream okay nothingness slowing down मुझे इसा लगता है कि जिस universe के message का आप दौनों इंतिजार कर रहे हैं जिस sign का आप इंतिजार कर रहे हैं बहुत ही ज़ल्दी आपको मिल जाएगा हो सकता है कि जिस सपने के साथ आप जी रहे थे वो सपना आप खुद ही बदल दे हो सकता है कि आप ही अपने कदम पीछे बढ़ा ले क्योंकि यहां आने वाले टाइम में कोई एक परसन बहुत तेजी से यहां से निकलता हुआ दिख रहा है यह रिष्टा जो बहुत ही अब तक आया था मतलब बहुत आप दौनों ने एक दूसरे के साथ सपने बुने थे वो मुझे आसानी से पूरे होते वे नजर नहीं आ रहे हैं मैं यह नहीं कहूंगी कि यह सब के लिए है मैं फिर से कहती हूँ क्योंकि कई बार सब के मैसेज आते हैं मैं हमारे साथ ऐसा नहीं हो रहा है इस रिष्टे को लेकर आपके लिए क्या guidance है। इस रिष्टे को लेकर आपके लिए क्या guidance है। Solmate यहाँ पर देको यह card में मुझे सबसे पहले जो नजर आया वो एक यह hand है कि अगर आपके किस्मत में यही लिखा हुआ है तो definitely यही मिलेगा। लेकिन अगर आपके किस्मत में कोई और लिखा हुआ है तो कोई और मिलेगा। तो बहुत जादा मतलब इस energy में ना रहें कि यही चाहिए। आप अपने लिए best manifest करते रहें कि जो मेरी किस्मत में best है वो मेरी life में आए। तो आपके साथ अच्छा ही होगा। क्या guidance है धनुराशी के लिए? Vanity, Isolation, Abundance and Victim अगर आपकी आदत ऐसी है कि बार बार आपको ऐसा रखता है कि तुम मेरे साथ गलत करते हो। तुम नहीं मेरे साथ ऐसा किया है। तुम गलत इंसान हो। अगर आप इस तरह बात करते हैं और ऐसा आपका attitude रहता है आपके partner के साथ तो यह गलत है। हर बार आपको victim नहीं बना है, दूसरों के नजर ये से भी देखना है, दूसरे के नजर ये से भी सोचना इस्टार्ट करना है, हो सकता है वो अभी किसी problem में हो जो कि मुझे नजर आ रहा है, तो कोशिश करें कि किसी के लिए कुछ ऐसा बने कि उसकी life में खुशिया दे सके, उसके life में abundance ला सके, अगर आप वो नहीं ला सकते तो isolate हो जाए, आप isolate होने का मतलब ये है कि उस वक्त action भी ना ले, बजाए कि बार बार किसी को pinch करना कि मेरे साथ गलत हो रहा है, मेरे साथ ये हो गया, मेरे साथ ऐसा हो गया, ये complain mode पे आना बंद करिए, बार बार complain करते र अपनी life में जैसे आप खुशियों को चुनते हैं, दूसरों को भी खुशिया दीजिए, दूसरों की life में भी खुशिया भी खेलिए, तो आपकी life अच्छी होने लगेगी, लास्ट में हम देखते हैं कि आपकी partner आपको क्या message देना चाहते हैं, धनुराश्री, धनुराश् flirt, बहुत जादा flirt कर रहे हैं, आपकी partner आपकी साथ हो सकता है, जब भी वो बात करते हैं, तो उनकी बातों में flirting ही नजर आती है, calling in your solmate, तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो भी आपका solmate है, आपका partner भी आपसे यह कह रहा है कि जो तुमारी किस्मत में होगा, अगर हम solmate है, तो definitely हम मिलेंगे, अगर हम solmate नहीं है, तो शायद नहीं मिलेंगे, तो वो भी यही pray कर रहे हैं, मैंने कहा न, यहाँ पे वो prayer वाली energy बहुत जादा है, जो शुरू से कार्स में रजर आ रही है, कि universe से आपने कह रखा है, अपनी prayers में, अपनी affirmation में कि जो अच्छा है, जो sol मिलेंगे, तो यहाँ पे आपके partner भी यही बात कर रहे है, passion, बहुत जादा passion है आप दौनों के में, एक दूसरे के लिए, reconciliation, definitely आप दौनों के reconciliation के chances है, अगर break up है, तो release your ex, आपके partner कहना चाहते हैं, कि अगर पुराना कोई था तो उसको अभी निकालो अपनी life से, और एक न समझ जाते हैं, कि आप क्या कहना चाहते हैं, ऐसा connection आपका हो सकता है, तो overall बहुत अच्छे messages है, लेकिन कुछ situations ऐसी होती है, लाइफ में, जो हमें नहीं पता होती है, कि future क्या रहने वाला है, तो धरूराशी यह थी current feeling आपके partner की, वीडियो पसंद आईए, तो वीडियो को